अक्सर हम ऐसे मूवीज़ देखते हैं जो हमें एज एन ऑडियंस तो काफ़ी पसंद आते हैं, लेकिन अगर हम देखें तो critics को वो मूवीज़ पसंद नहीं आती है। कभी कभी ये प्रोसेस होने में टाइम लगता है कभी कभी ये प्रोसेस इंस्टेंटली हो जाती है, यानी कि कभी कभी हमें ऐसा पता चलता है कि अरे ये मूवी पुरानी है, ये मूवी तब आई थी, लेकिन वो हमें तो काफ़ी पसंद आई थी, लेकिन critics को इतना पसंद नहीं आई थी। तो ऐसा ही हम सात मूवीज़ के बारे में बात करेंगे और जैसे कि आपने अंदाज़ा लगाया ही होगा कि ये सारे मूवीज़ पुराने मूवीज़ होने वाले हैं एंड बाय पुराने I mean before the year 2020 लेकिन फिर भी जो हमारी टॉप मूवी है इस लिस्ट में, ये काफ़ी रिसेंट मूवी है और अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो शायद आपको पता चल जाएगा वो पहली मूवी कौन सी है। तो एनीवेज हम शुरुआत करते हैं हमारे सात मूवीज़ के साथ। At number seven I have a Salman Khan movie named as Bodyguard.
मुझ पर एक एहसान करना कि मुझ पर कोई एहसान ना करना।
Bodyguard 2011 में आई थी। ये एक रोमांटिक कॉमेडी मूवी आप इसको कह सकते हो और ऑफ कोर्स सलमान खान के फैंस को मूवी पसंद आई, लेकिन at the same time critics को ये मूवी इतनी कंपेलिंग नहीं लगी। At number six we have an Akshay Kumar film called as Rowdy Rathore. चिंता ता वाला स्टेप तो आपको याद ही होगा और अपने बचपन में डेफिनेटली ये स्टेप करने का ट्राई करा होगा। और ये मूवी इसके गानों के वजह से, अक्षय कुमार के वजह से एंड सोनाक्षी सिन्हा का जो गोल्डन पीरियड चल रहा था वो टाइम पे, उसके वजह से फैंस को तो पसंद आई, लेकिन at the same time critics को ये मूवी ने इतना ज़्यादा इंप्रेस नहीं किया। At number six I have a Shahrukh Khan film called as Ra.One. Shahrukh Khan की मूवी रा.वन को आज काफ़ी लोग अप्रिशिएट करते हैं for his visual effects, for his stellar work at visual effects at that time. 2011 में ये मूवी आई थी और ऑफ कोर्स पिछले साल जब आदि पुरुष मूवी आई थी तब लोगों ने काफ़ी अप्रिशिएट करा था रा.वन के वीएफएक्स को। लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ कि जब रा.वन मूवी रिलीज हुई थी तब लोग इसके अनकन्वेंशनल स्टोरी के बारे में बात कर रहे थे instead of its stunning visual effects. इस मूवी को तब इतना रिकग्निशन नहीं मिला और इसकी स्टोरी डेफिनेटली ऑफ बीट थी, लेकिन कुछ अलग ट्राई करने की कोशिश करी थी जो critics को इतना पसंद नहीं आया, लेकिन ऑडियंस ने इस मूवी को काफ़ी प्यार दिया और इनफैक्ट अभी लोग इसके विजुअल इफेक्ट्स को काफ़ी ज़्यादा प्रेस करते हैं। At number four I have another Shahrukh Khan film called as Chennai Express. I know थोड़ा सा मुश्किल है बिलीव करना, लेकिन ये मूवी और इसके अगली मूवी भी काफ़ी मुश्किल है बिलीव करना। लेकिन फिलहाल अगर हम चेन्नई एक्सप्रेस की बात करें तो चेन्नई एक्सप्रेस को critics ने उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा प्यार नहीं दिया था, लेकिन ऑफकोर्स आपको पता होगा कि Chennai Express was such a big hit. Shahrukh Khan से लेके दीपिका पादुकोण से लेके उसके विलन्स को लेके उसके स्टोरी में जो कॉमेडी थी उसको लेके एंड म्यूजिक को लेके ये मूवी काफ़ी फेमस हुई थी अमंग फैंस, लेकिन हाँ critics ने इतना पसंद नहीं किया था। अब बात करेंगे हमारे आखिरी तीन मूवीज के बारे में। At number three I have a classic movie जो अगर अभी थिएटर्स में रिलीज होती है तो इस मूवी को हाउसफुल होने से कोई रोक नहीं सकता। मूवी का नाम है कभी खुशी कभी गम।
ये एक टाइमलेस क्लासिक बन चुके हैं अभी के डेट में, लेकिन मूवी जब रिलीज हुई थी तब इसे लोगों ने ज़्यादा चांस नहीं दिया था।
तुमने यह साबित कर दिया कि तुम मेरे खून नहीं हो।
At number two I have Kabir Singh. Kabir Singh movie एक साउथ की मूवी का रीमेक है जिसका नाम था अर्जुन रेड्डी, और वो मूवी और कबीर सिंह दोनों ही मूवी सेम डायरेक्टर ने बनाई। डायरेक्टर का नाम संदीप रेड्डी वांगा। कबीर सिंह को critics ने इसलिए पसंद नहीं किया था क्योंकि उसमें जो पोर्ट्रेल दिखाया था मेल का, वो critics को इतना पसंद नहीं आया था, लेकिन डेफिनेटली फैंस ने मूवी को काफ़ी प्यार दिया था। And at number one guess करो, आई थिंक सो कि आपने गेस करा ही होगा, ये मूवी आई थी 2023 में। मूवी का नाम है Animal. Movie one of the highest R rated grossing movies है हमारे इंडिया की, और मूवी को फैंस ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था, इसलिए मूवी ने इतना ज़्यादा कलेक्शन किया। लेकिन at the same time critics में ये मूवी थोड़ी बहुत कंट्रोवर्शियल थी, काफ़ी लोगों को ये मूवी की जो स्टोरी टेलिंग थी वो पसंद आई। इनफैक्ट काफ़ी critics ने इस मूवी के टेक्निकलिटीज़ को, संदीप रेड्डी वांगा की राइटिंग को और ऑफकोर्स कुछ गानों को भी अच्छा प्रेस किया, लेकिन एट द सेम टाइम काफ़ी critics को ये मूवी कुछ अलग नर्व पे हिट कर गई। काफ़ी critics ने ये मूवी को पसंद नहीं किया, काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सी हुई थी, लेकिन लेकिन if I talk about my personal opinion on it, I loved Animal. बाकी मैं डेफिनेटली आपके थॉट्स जानना चाहूँगा कि क्या आपको लगा इस पूरे लिस्ट के बारे में, मुझे प्लीज़ नीचे कमेंट्स में बताएं। और अगर आपको भी कोई ऐसी मूवी पता है ऑडियंस ने पसंद किया लेकिन critics ने हेट किया, तो उसका भी नाम आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। And as always thank you so much for watching.